दौलत। एक बार की बात है, हरि और रवि नामक दो दोस्त थे। दोनों ही एक ही रास्ते पर रहते थे। हरि बहुत ही धनवान था, लेकिन कोई फायदा नहीं था उसका। हरि को नींद नहीं आती थी। दूसरी तरफ रवि को मस्त और बिंदास नींद का आनंद मिलता था। हरि रवि से इस बात को लेकर जलने लगा। सोचा, रवि इसलिए अच्छी नींद सोता है क्योंकि इसको दौलत की परवाह नहीं, ना इसको लालच, क्यों ना इसको लालच दी जाए। एक दिन सोने के सिक्कों से भरा एक बोरा वो रवि के पास लेकर गया। रवि, मुझसे तुम्हारी यह गरीबी देखी नहीं जाती। तुम दोस्त हो, आखिर कब तक तुम इस हाल में रहोगे? ये लो, ये सोने के सिक्कों की बोरी तुम्हारे लिए, तुम्हारे काम आएगी। रवि खुश होता है, वो उस बोरे को लेता है और घर में छुपाता है, लेकिन फिर बेचैन होकर खिड़की दरवाजे बंद कर देता है। उसकी नींद उड़ जाती है। उसे चोरी का डर रात भर सताता है। रवि रात भर व्याकुल रहता है। डाके और चोरी के डर से उसे नींद नहीं आती। दूसरे दिन रवि हरि के पास जाता है और बोलता है, दोस्त, समझ आ गई तेरी चाल। ले भाई, तू अपनी दौलत, अपना पैसा अपने पास रख, मुझे इन चीजों की कोई जरूरत नहीं। ये बोलकर रवि वहां से निकल गया और चैन की नींद सो गया। गधे की सवारी। एक बार एक आदमी और उसका बेटा दूर के शहर के मेले से एक गधा खरीदकर अपने घर की तरफ जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने एक आदमी को बोलते हुए सुना, अरे देखो उन मूर्खों को, गधा होते हुए भी पैदल जा रहे हैं। दोनों ने सोचा ये तो सही बात है, और दोनों गधे के ऊपर बैठकर सवार हो गए। थोड़ा आगे जाने के बाद उन्होंने एक और आवाज सुनी, अरे देखो देखो उस गरीब गधे को, ये दोनों हट्टे कट्टे उस बेचारे को परेशान कर रहे हैं, वो ठीक से चल भी नहीं पा रहा है।
उस आदमी को गधे पर तरस आया और वो गधे से नीचे उतरा। थोड़ी देर बाद खेत से गुजरते हुए उन्होंने एक औरत की आवाज सुनी।
इस लड़के को कोई शर्म है या नहीं? बेचारा बूढ़ा पैदल चल रहा है और ये गधे पे बैठा है। अगर ये पैदल चलता और पिताजी को गधे पे बैठाता तो कितना ठीक होता।
लड़का फौरन नीचे उतरा और उसने अपने पिताजी को गधे पे बिठा दिया। थोड़ी ही देर बाद वो लोग गांव पहुंचे ही थे। ये तो हद हो गई, इतना स्वार्थी आदमी आज तक मैंने नहीं देखा। अपने बेटे को पैदल चला रहा है और खुद गधे पर बैठा है। वाह भाई वाह। फिर क्या, उन दोनों ने गधे को लाठी से बांधकर उल्टा अपने कंधे पर लटका लिया और घर की तरफ चल दिए। घर के पास आते ही सब लोग उन पर हंसने लगे। गधे को ऐसा उल्टा लटका कर क्यों ले जा रहे हो? क्या वो बूढ़ा है? क्या उसकी टांग में चोट लगी है? तभी उस आदमी ने रास्ते का पूरा किस्सा उसे सुनाया। खुद की अकल का इस्तेमाल किए बिना लोगों के कहने पे चलोगे तो यही होगा, सब लोग तुम पर हंसेंगे। आप बिल्कुल सही हो चाचा। एक ही वक्त पर सभी को खुश करना नामुमकिन है। फालतू की बहस में मत पड़ना। एक बार की बात है, एक छोटा सा गांव था। उसमें राम नामक युवक रहता था। राम उल्लास और मस्ती में टहलने निकला। थोड़ी देर बाद वो एक नदी के पास आया। उस नदी के ऊपर से एक पुल गुजरा था। राम पुल पे चढ़ा तो उसे एक और राम दिखा। अरे तू इस पुल से तो सिर्फ एक ही जाएगा मालूम, और मैं करूंगा पहले, तू वहीं खड़ा रहे। पहले वाला राम बोला, हाँ सही कह रहा है तू, यहां से एक ही बाहर निकलेगा और वो मैं हूं, तू मेरी प्रतीक्षा कर। दूसरा राम बोला, मैं पहले यहां आया हूं, मैं पुल पार करूंगा। पहला राम बोला, मैं पहले यहां आया हूं, मैं पहले पार करूंगा। दूसरा राम बोला, यह पुल मेरे दोस्तों ने बनाया है, मेरा जाना पहले होगा, समझे? दोनों आमने सामने आकर लड़ने लगे और बहस करने लगे और समय बीत गया और दोनों में से कोई पीछे हटने को राजी ना हुआ। पहला राम गुस्से में आया और पुल की तरफ चल पड़ा। ये देखकर दूसरा राम भी दूसरी तरफ से बढ़ा।
अंत में दोनों पुल के बीच में आकर आमने सामने खड़े हो गए और कोई पीछे हटने को राजी न था। और तू तू मैं मैं से बात हाथापाई पर आ पहुंची और लड़ाई करते हुए दोनों जाकर पानी में गिर गए। जब उन्हें पछतावा हुआ तो बहुत देर हो चुकी थी। दोनों दरिया में डूब के मर गए।